तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, बेसिकली एक अच्छा सा क्वेश्चन है और चलो इसको हम लोग ट्राई करते हैं। A satellite moving in lower orbit around the earth, its radius is रफली इक्वल टू आर ई। मतलब जो satellite है ये अपना अर्थ है और ये लोअर आर्बिट है। आर्बिट मतलब ये होता है सेंटर से डिस्टेंस, तो ये आर्बिट अर्थ के रेडियस के इक्वल है, ये वाली हाइट, ये वाली डिस्टेंस, दैट्स वाई ये लोअर आर्बिट में है। ठीक है, तो लोअर आर्बिट में है तो इस लोअर आर्बिट की आर्बिटल स्पीड कितनी होगी, तो आर्बिटल स्पीड होगी G M over R E under root. ये बात समझ में आ गया। अब यहाँ तक तो सब ठीक था, अचानक से ऐसा कुछ हुआ कि इस satellite से एक रॉकेट फायर किया गया। ठीक है, तो a rocket is fired attach to its speed is increase in the direction of root three times larger. अब जब हमने इस रॉकेट फायर कर दिया तो इस पॉइंट पे जो satellite था उसकी स्पीड इसी डायरेक्शन में इंक्रीज हुई और उस इंक्रीज स्पीड को मैं वी वन नाम दे देता हूँ और ये पॉइंट का नाम दे देता हूँ ए। अब जो वी वन है ये कह रहे हैं कि वी वन की जो वैल्यू है वो root three by root two times orbital speed पहले वाले की, मतलब three by two orbital speed कितनी थी, root G M over R E. मतलब और अच्छे से इसको लिखें तो ये जो स्पीड है वो आ जाएगी three G M over two R E under root. और ये जो स्पीड है तुम देखोगे तो ये स्पीड आर्बिटल वेलोसिटी से पहले वाले से ज़्यादा है यार, पर स्केप से तो कम है ना, इतना ज़्यादा तो है नहीं कि ये स्केप कर जाए। तो ये जो स्पीड, नई स्पीड आ गई है, दैट इज, हाँ, दैट इज न्यू, न्यू स्पीड जो है ये यहाँ पर इसका नाम वी वन, तो वी वन जो है वो लेस देन है स्केप वेलोसिटी से, बट ये ग्रेटर देन है प्रेजेंट आर्बिटल वेलोसिटी से। तो ना इस आर्बिट में सर्कल में चलेगा और ना ही स्केप करेगा, तो ये इलिप्टिकल पाथ फॉलो करता है। तो इलिप्टिकल पाथ फॉलो करेगा तो अब ये ऐसे इलिप्स में चलेगा, पहले ऐसे चल रहा था। तो ये कहते हैं कि जब ये फर्दरेस्ट डिस्टेंस, फर्दरेस्ट डिस्टेंस सबसे लार्जेस्ट डिस्टेंस इस satellite का यहाँ है रॉकेट फायर करने के बाद, तो ये जो स्पीड, इस पॉइंट का नाम बी रख देता हूँ और यहाँ पर जो स्पीड है वी टू, इस वी टू की कैलकुलेशन हमें करना है। ठीक है, बात समझ में आ गई, क्योंकि देखो यहाँ से फर्दरेस्ट डिस्टेंस हमें ये, यही वाली फर्दरेस्ट डिस्टेंस हमें निकालना है आर, और ये जो डिस्टेंस है आर जो है, आर को आर ई के टर्म में निकालना है, दिस डिस्टेंस इज आर, और ये डिस्टेंस हमें निकालना है आर ई के टर्म में, और ये पहले से ही अभी भी आर ई ही है। इस पॉइंट पे फायरिंग हुई थी रॉकेट की, तो रॉकेट इस डायरेक्शन में कुछ चला गया उससे मुझे मतलब नहीं है, rocket will move something like this, तो इस डायरेक्शन में रॉकेट चला जाएगा, तो रॉकेट ऐसे मूव कर गया होगा, तो मुझे उसे मतलब नहीं है, रॉकेट से मतलब नहीं है। We are basically focusing on satellite at the point A and point B. तो अब हमें क्या करना है, जब अर्थ है तो ओनली ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन लग रहा है तो टॉर्क जीरो होगा, तो टाउ यहाँ पे देखोगे tau about the centre of earth is equal to zero, ठीक है। तो angular momentum at the point A must be angular momentum of the point B. Angular momentum mass velocity at the point B radius R E is equal to mass और वेलोसिटी एट द पॉइंट मतलब speed at the point two, और यहाँ पर तुम देखोगे तो आर, तो जब इसको कैलकुलेशन करोगे तो ये जो एम है वो एम एक दूसरे को खा जाएँगे, और यहाँ से जो नई स्पीड हम लोग निकाल के आए थे तो वो कितनी थी, नई speed G M over two R E के अंडर रूट के इक्वल थी, और यहाँ से आर ई से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो ये वी टू आर, तो फाइनली जो वी टू आर की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी three G M, three G M R E over two. This is the final solution of this problem. तो ये रहा इक्वेशन नंबर फर्स्ट। तो ये इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ, ये मोमेंटम कंजर्वेशन लगा के हम लोग लेके आए, where M is the mass of the earth और मास ऑफ satellite यहाँ से कैंसिल हो गया। अब एक काम करते हैं, एनर्जी कंजर्वेशन लगा देते हैं, applying mechanical energy conservation at point A and B. तो mechanical energy at the point A must be equal to mechanical energy at the point B. इन दोनों पे एनर्जी बराबर होना चाहिए भाई यार, सिंपल सी बात है। तो अगर इन दोनों पे एनर्जी बराबर है तो मैकेनिकल एनर्जी ए पे kinetic energy half M V one square, potential energy G M और एम और that is R E, earth और satellite के बीच। बी पॉइंट पे देखोगे तो हाफ एम और स्पीड वी टू का स्क्वायर और माइनस जी एम एम और ओवर ये आ जाएगा आर। तो फाइनली अब तुम देखोगे तो इस आर की जो वैल्यू है हमें चाहिए आर ई के टर्म में। तो सबसे पहले अब वैल्यू पुट करते हैं, तो हाफ एम और नई स्पीड, तो नई स्पीड का जब स्क्वायर करोगे तो ये three by two G M, समझ रहे हो, जी एम आर ई यहाँ बचेगा और माइनस यहाँ बचेगा G M M R E, ये पहले से चला आ रहा था, हाफ एम वी टू का स्क्वायर रखोगे तो वी टू का स्क्वायर रखोगे तो three G M R E यहाँ से और इधर बचेगा तो टू और आर का स्क्वायर, देखो वी टू, तो वी टू का स्क्वायर करोगे तो three G M R E upon two और टू आर स्क्वायर और माइनस यहाँ से जी एम एम और यहाँ से आर। तो फाइनली यही है एक्सप्रेशन, और इस एक्सप्रेशन को जो सॉल्व कर लेगा वो रिजल्ट ले लेगा। तो इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करना तो आई होप कि सबको आता होगा। तो एक काम करते हैं, ऊपर नीचे हम मल्टीप्लाई करते, जी एम जी एम ऊपर नीचे है कैंसिल हो गया, और फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो इधर बचा थ्री अपन आर ई और माइनस यहाँ से जी एम उड़ा दिए, चार से मल्टीप्लाई कर दिए तो फोर आर ई इधर बच गया और यहाँ बचा जी एम, जी एम मल्टीप्लाई किया, फोर से मल्टीप्लाई कर दिए तो यहाँ बचा थ्री आर ई ऊपर और यहाँ बचा आर का स्क्वायर, ठीक है, और माइनस यहाँ बचा फोर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दी और R. This is the final solution, मतलब फाइनल सोल्यूशन नहीं, ये एक फाइनल एक्सप्रेशन हमें मिल गया। तो इस फाइनल एक्सप्रेशन को थोड़ा और अच्छे तरीके से हम लिखते हैं। तो यहाँ से तुम देखोगे तो minus one upon minus one upon R E और यहाँ से इधर भी अपना आर ई है तो minus three R E upon R का square is equal to minus four upon R. तो ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनने जा रहा है। तो वन अपान आर ई की जो वैल्यू है, <clears throat> वन अपान आर की वैल्यू यहाँ से, तो एक काम करते हैं, इसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं बेसिकली और हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना लेते हैं और सॉल्व कर लेते हैं। तो <clears throat> तो यहाँ से माइनस आर स्क्वायर और minus three times R E का स्क्वायर और नीचे यहाँ बचेगा आर ई और आर का square is equal to minus four times R. तो एक आर ने एक आर को ख़त्म कर दिया तो minus R square minus three R E का square is equal to minus four R R E. तो ये हमें आर चाहिए और आर ई यहाँ कांस्टेंट है तो माइनस आर स्क्वायर और प्लस फोर आर और आर ई और माइनस थ्री आर ई का square that is equal to zero. तो अब यहाँ से तुम सॉल्व करोगे बेसिकली इसको, तो इसको मैं और अच्छे से लिख सकता हूँ बेसिकली। देखो तो आर आर का स्क्वायर और minus four R R E और मैं इसको लिख सकता हूँ प्लस थ्री आर ई का square that is equal to zero. तो यहाँ से अब देखोगे फोर है तो यहाँ से आर स्क्वायर और मैं माइनस लगा है तो इसको मैं माइ माइनस यहाँ से तुम लिख सकते हो इसको थ्री आर ई और आर एक वेरिएबल है और plus minus R E R, four R E को इतना लिख सकते हो, प्लस थ्री आर ई का square is equal to zero. तो यहाँ से आर कॉमन आ जाएगा, तो आर अगर यहाँ से कॉमन हो जाता तो R minus three R E इधर बचेगा और माइनस आर यहाँ से कॉमन ले लोगे तो R minus three R E इसमें बचेगा, that is R equal to zero. यहाँ से आर ई कॉमन ले लो तो यहाँ से आर ई कॉमन ले लोगे तो ये, तो यहाँ से आर माइनस आर ई और यहाँ से R minus three R E that is all equal to zero. तो आर बराबर आर ई एक सोल्यूशन हो गया, या आर बराबर is equal to three R E दूसरा सोल्यूशन हो गया। ये नहीं पॉसिबल है। क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि सर्कुलर आर्बिट है, सर्कुलर आर्बिट अब हो चुका है, सर्कुलर आर्बिट नहीं है ना, सर्कुलर होता तो ये पॉसिबल होता, तो इलिप्टिकल है तो ये वाला पॉसिबल नहीं है, तो ये जो है वो पॉसिबल सोल्यूशन है। तो आर की equal to three times R E furthest distance. तो this is the final solution of this problem. I hope कि आ, आपको समझ में आ गया होगा। That is A option correct. Thanks for watching this video.